हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे distortion. distortion क्या होता है? वो भी एक तरह की एबरेशन होती है या फिर एक तरह का डिफेक्ट होता है जिसके कारण जो आपको ऑब्जेक्ट की इमेज जो दिखती है वो ऑब्जेक्ट जैसी नहीं होती, मतलब कि उसी शेप और साइज़ की नहीं होती, वो डिस्टॉर्टेड होती है। इसी को हम क्या कहते हैं? distortion कहते हैं। distortion को समझने के लिए हम यहाँ एक स्क्वायर ऑब्जेक्ट लेंगे, ठीक है, कोई पॉइंट ऑब्जेक्ट नहीं है, ये एक तरह का स्क्वायर ऑब्जेक्ट है, ठीक है। आपको स्क्वायर ऑब्जेक्ट की जो इमेज है, ठीक है, लेंस में से पास होने के बाद कैसी दिखनी चाहिए? वैसे ही दिखनी चाहिए जैसे कि ऑब्जेक्ट की, जैसा कि मतलब ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इसी शेप और साइज़ की आपको इमेज दिखनी चाहिए। बट ऐसा नहीं होता। जो आपको इमेज दिखती है या तो ऐसी दिखती है, ठीक है, जिसमें जो इसके जो कॉर्नर्स हैं वो पुल्ड आउटवर्ड्स होते हैं, ठीक है, ऐसे लगा लगता है कि जैसे कि ये बाहर की तरफ पुल्ड है, ठीक है, इसके कॉर्नर्स। या फिर आपको जो इमेज है स्क्वायर ऑब्जेक्ट की distortion के कारण ऐसी दिखती है, जिसको हम barrel distortion भी कहते हैं। इस ये क्या होता है? कुशन distortion, ठीक है, जो यहाँ distortion हुई है उसका हमने नाम क्या दिया? कुशन distortion, और जो यहाँ distortion हुई है उसका हमने नाम क्या दिया? barrel distortion दिया, ठीक है। तो स्क्वायर ऑब्जेक्ट की जो आपको इमेज है distortion के कारण या तो ऐसी दिखती है जिसको हम कुशन distortion कहते हैं, या फिर ऐसी दिखती है जिसको हम barrel distortion कहते हैं। तो इसका रीज़न क्या है? आपको स्क्वायर ऑब्जेक्ट की जो इमेज है ऐसी या ऐसी क्यों दिख रही है? तो सबसे पहले हम उसको देखते हैं, रीज़न देखते हैं distortion का क्या रीज़न है। तो उसके लिए हम डायग्राम से समझते हैं। जैसे कि मान लेते हैं ये आपका स्क्वायर ऑब्जेक्ट है और ये एक लेंस की प्रिंसिपल एक्सिस है, ठीक है। अब आपको पता है कि जो आपका ये स्क्वायर ऑब्जेक्ट है ये बहुत सारे पॉइंट ऑब्जेक्ट से मिलकर बना होगा, बहुत सारे इसमें पॉइंट्स होंगे, ठीक है ना। तो इसके बहुत सारे पॉइंट ऑब्जेक्ट्स होंगे, बहुत सारे पॉइंट ऑब्जेक्ट से मिलकर ये बना हुआ है। तो हर एक जो पॉइंट का जो डिस्टेंस है इस ऑप्टिकल एक्सिस से वो डिफरेंट डिफरेंट है, ठीक है। जैसे कि हम इस स्क्वायर ऑब्जेक्ट में ये वाला पॉइंट मान लें, ये वाला पॉइंट, इसका जो डिस्टेंस है ऑप्टिक एक्सिस से ज़्यादा है। जब मैं ये वाला पॉइंट देखूंगा, इसका जो ऑप्टिक एक्सिस से जो डिस्टेंस है वो इससे कम हो गया। इसको मैं मतलब कि इस पॉइंट को देखूंगा तो इस पॉइंट का जो ऑप्टिक एक्सिस से डिस्टेंस है वो कुछ और है, इस पॉइंट का जो ऑप्टिक एक्सिस से डिस्टेंस है कुछ और है। मतलब कि हर एक पॉइंट का जो ऑप्टिक एक्सिस से डिस्टेंस है वो डिफरेंट डिफरेंट है, जिसके कारण आपको जी जो ये पूरा ऑब्जेक्ट दिख रहा है, इस पूरे ऑब्जेक्ट की जो इमेज दिखती है वो इक्वली मैग्नीफाइड नहीं दिखती, ठीक है, वो इक्वली मैग्नीफाइड नहीं होती, जिसके कारण आपको जो इमेज इस स्क्वायर ऑब्जेक्ट की दिखेगी वो क्या दिखेगी, वो डिस्टॉर्टेड दिखेगी। ऐसा ही ऑब्जेक्ट आपको इमेज में नहीं दिखेगा, ठीक है, ऑब्जेक्ट इमेज का साइज़ बिल्कुल ऐसा नहीं दिखेगा आपको, वो डिस्टॉर्टेड दिखेगा।
फिर से रीज़न बता रहा हूँ, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो ये स्क्वायर ऑब्जेक्ट है ये बहुत सारे पॉइंट, पॉइंट ऑब्जेक्ट से मिलकर बना हुआ है, ठीक है, बहुत सारे पॉइंट से मिलकर बना हुआ है और हर एक पॉइंट का जो डिस्टेंस है इस ऑप्टिक एक्सिस से वो डिफरेंट डिफरेंट है, जिसके कारण जो आपके हर एक पॉइंट की जो इमेज बनती है वो क्या बनती है, अनइक्वली मैग्नीफाइड होती है, इक्वली मैग्नीफाइड नहीं होती, अनइक्वली मैग्नीफाइड होती है। तो लेंस जो है जो इसकी इमेज बनाता है वो क्या बनाता है, अनइक्वली मैग्नीफाइड इमेज बनाता है, जिसके कारण जो आपकी जो ये इमेज है ये डिस्टॉर्टेड हो जाती है, ठीक है। आपको इमेज ऐसी ही दिखनी चाहिए थी ऑब्जेक्ट की, बट जहाँ तो आपको इमेज ऐसी दिखती है या फिर आपको इमेज ऐसी दिखती है, ठीक है। इसी को हम क्या कहते हैं, distortion कहते हैं। तो देखते हैं हम क्या लिखेंगे, different parts of the image owing to difference in the distances of object points from the optic axis. जो ये आपकी इमेज है, इस इमेज के जो डिफरेंट पार्ट्स हैं, ठीक है, जो सारे पॉइंट ऑब्जेक्ट से मिलकर बने हुए हैं, उनका जो डिस्टेंस है ऑप्टिक एक्सिस से वो क्या है, डिफरेंट डिफरेंट है, जिसके कारण ये जो ऑब्जेक्ट मतलब कि सारे जो पॉइंट्स हैं, ठीक है, जो सारे पॉइंट्स हैं वो इक्वली, इक्वली मैग्नीफाइड नहीं होंगे, ठीक है, जो सारे के सारे पॉइंट्स हैं वो इक्वली मैग्नीफाइड नहीं होंगे, जिसके कारण आपकी जो ये इमेज है वो क्या दिखेगी आपको, डिस्टॉर्टेड दिखेगी। तो वही लिखा है, different parts of an image owing to difference in the distances of the object points from the optic axis are not equally magnified by a lens और by a mirror and the image formed is distorted. और जो आपकी इमेज बनती है वो डिस्टॉर्टेड बनती है, ठीक है, या तो ऐसी बनती है जहाँ ऐसी बनती है। तो डेफिनेशन में आप क्या लिख सकते हो, the variation in magnification produced by a lens for different axial distances result in lack of geometrical similarity between the object and the image is termed as distortion. तो आपका जो ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है, वो डिफरेंट पॉइंट्स के लिए उसका जो डिस्टेंस होता है ऑप्टिक एक्सिस से वो डिफरेंट डिफरेंट होता है, जिसके कारण there is a variation in magnification. Magnification में इसके मतलब डिफरेंट पॉइंट्स की जो मैग्नीफिकेशन में वेरिएशन आ जाता है, वो जो मैग्नीफिकेशन है वो वेरी करने लग जाती है, वो इक्वली मैग्नीफाइड नहीं होती, वो डिफरेंट पॉइंट्स के लिए डिफरेंटली मैग्नीफाई होती है, ठीक है, जिसके कारण इसकी जो शेप है, ठीक है, इसकी जो ज्योमेट्रिकल जो शेप है उसमें इफेक्ट पड़ता है और जो आपकी ऑब्जेक्ट और जो आपकी इमेज बनेगी उसमें मतलब कि सिमिलैरिटी नहीं रहती, ठीक है। ये अलग ऑब्जेक्ट अलग शेप और साइज़ का है और जो आपकी इमेज बनती है वो अलग शेप और साइज़ की बनती है। इसी डिफेक्ट को हम distortion कहते हैं। इसी मतलब कि आप कह सकते हो इसी वेरिएशन को हम क्या कहते हैं, distortion कहते हैं, ठीक है। ऑब्जेक्ट और इमेज में जो ये वेरिएशन आ रही है कि ऑब्जेक्ट का साइज़ ऐसा है बट जो इमेज बन रही है उसका साइज़ ऐसा है या फिर ऐसा है, ठीक है, इसी वेरिएशन को हम क्या कहते हैं, distortion कहते हैं। अब हम ये देखते हैं कि आपको ऑब्जेक्ट जो है, स्क्वायर ऑब्जेक्ट है, ठीक है, वो आपको इस शेप का कब मिलता है और बाद में हम ये देखेंगे कि जो आपका स्क्वायर ऑब्जेक्ट है उसकी शेप ऐसी कब होती है, ठीक है। आपको कुशन, कुशन distortion कब मिलती है और आपको barrel distortion कब मिलती है। आपको पता है कि जो ये स्क्वायर ऑब्जेक्ट है वो बहुत सारे पॉइंट्स का मिलकर बना हुआ है, ठीक है। तो देखिए ऐसा भी हो सकता है कि जैसे जैसे आप पॉइंट, मतलब कि जैसे जैसे आप आगे जाओगे, मतलब कि जैसे ये पहला पॉइंट है, फिर आपने अगले पॉइंट पे गए, फिर आप अगले पॉइंट पे गए, फिर आप अगले पॉइंट पे गए, फिर अगले पॉइंट पे गए, जैसे जैसे आप ऑप्टिक एक्सिस से दूर जाते जाओगे, एक एक पॉइंट आगे जाते जाओगे, तो ऐसा हो सकता है कि जो आपकी पॉइंट की जो इमेज जो ब-, बनेगी वो क्या हो, हाईली मैग्नीफाइड हो, मतलब कि आगे जाते जाते जो मैग्नीफिकेशन है वो इंक्रीज़ करने लग जाए, ठीक है। तो जब हम ऐसा ऑब्जेक्ट लेते हैं जिसमें अगर हम पॉइंट एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट या तीसरे पॉइंट से ऐसे जाते जाएं, दूर जाते जाएं, आप कह सकते हो कि ऑप्टिक एक्सिस से दूर जाते जाएं, तब क्या होता है, मैग्नीफिकेशन इंक्रीज़ होने लग जाती है, ठीक है, मैग्नीफिकेशन इंक्रीज़ होने लग जाती है। और तब आपको जो distortion देखने को मिलती है वो distortion कौन सी होती है, कुशन distortion होती है, ठीक है। दोबारा से एक बार मैं आपको बता रहा हूँ, जब हम, आप ऐसा ऑब्जेक्ट लेते हो जिस ऑब्जेक्ट में जे हम ऑप्टिक एक्सिस से दूर जाएं, ठीक है, ऑप्टिक एक्सिस से दूर जाएं, जैसे ये, ये पॉइंट है, फिर ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, मतलब कि ऊपर जाते जाते डिस्टेंस जब बढ़ता जा रहा है इस ऑब्जेक्ट का ऑप्टिक एक्सिस से, ठीक है, जहाँ जो ये पॉइंट्स हैं इसमें इनका जो डिस्टेंस है वो ऑप्टिक एक्सिस जब बढ़ता जा रहा है तो उस केस में क्या होता है, जो मैग्नीफिकेशन है वो, वो भी बढ़ती जाती है। जब ऐसा होता है कि डिस्टेंस बढ़ने से मैग्नीफिकेशन बढ़ती है, तब आपको जो distortion मिलती है वो कुशन distortion मिलती है। और barrel distortion कब मिलती है, जब आपका, आपके डिस्टेंस बढ़ने के साथ साथ, जैसे कि आपने जो डिस्टेंस है वो बढ़ता जा रहा है, मतलब कि आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जा रहे हो, फिर तीसरे पॉइंट में, मतलब कि ऑप्टिक एक्सिस से आप दूर जाते जा रहे हो इस ऑब्जेक्ट में, तब क्या होगा, आपको जो इमेज दिखेगी, तब क्या होगा, जो मैग्नीफिकेशन है वो डिक्रीज़ होती जाएगी, ठीक है। तब क्या हो, होती जाएगी, मैग्नीफिकेशन डिक्रीज हो जा, होती जाएगी। जब ऐसा होगा कि डिस्टेंस बढ़ने से, ऑप्टिक एक्सिस से डिस्टेंस बढ़ने से मैग्नीफिकेशन इंक्रीज, ओ, सॉरी, डिक्रीज हो रही है, तो उस केस में आपको जो distortion मिलेगी वो barrel distortion मिलेगी, ठीक है। ठीक है, तो हम लिख लेते हैं कि कुशन distortion, जिसको हम pincushion distortion भी कहते हैं, वो कब मिलती है और barrel distortion कब मिलती है। देखो क्या लिखेंगे, pincushion distortion. If the magnification increases with increase in lateral distance, अगर डिस्टेंस के बढ़ने के साथ साथ मैग्नीफिकेशन इंक्रीज हो रही है, ठीक है, देन जो the image of the square like piece of wire gauge will appear pulled out at corners और इट बिकम कुशन शेप्ड। तब क्या होगा, जो आपका ये स्क्वायर लाइक ऑब्जेक्ट है या वायर गेज है, इसके जो कॉर्नर्स हैं वो ऐसे लगेंगे कि वो बाहर की तरफ निकल रहे हैं, जैसे कि यहाँ बाहर की तरफ पुल्ड आउट है, ठीक है।
पुल्ड है, बाहर की तरफ पुल्ड है, ठीक है, ऐ-, ऐसा लगेगा। और जो आपकी distortion कहलाएगी वो कुशन शेप्ड कहलाएगी। जो आपकी pincushion distortion होती है उसको हम negative distortion भी कहते हैं, ठीक है। pincushion distortion को हम और क्या कहते हैं, negative distortion, ठीक है, तो ऑल्सो कॉल्ड negative distortion. और जो आपकी ये barrel distortion होती है इसको हम पॉजिटिव distortion भी कहते हैं। तो barrel distortion कब होती है वो भी लिख लेते हैं हम। तो क्या लिखेंगे, if the magnification decreases with increasing axial distance, ठीक है, एक्सियल डिस्टेंस के साथ साथ, ठीक है, जैसे कि ये आपका स्केयर गेज है और ये आपकी प्रिंसिपल एक्सिस है किसी लेंस की, ठीक है, तो जैसे जैसे आप डिस्टेंस बढ़ाते जाओगे इस वायर गेज में तो वैसे वैसे ही जो अगर मैग्नीफिकेशन डिक्रीज़ होती जा रही है, ठीक है, तो उस केस में क्या होगा, जो आपके जो ये डायगनल्स होंगे, ये डायगनल्स की जो इमेज होगी, ये जो डायगनल्स हैं, ठीक है, ये आपके छोटे हो जाएंगे, मतलब कि अंदर की तरफ ऐसे हो जाएंगे, ऐसे अंदर की तरफ ऐसी शेप बन जाएगी डायगनल्स की, ठीक है, मतलब कि ऐसे शेप बन जाएगी स्क्वायर शेप की, ठीक है। ऐसे लगेगा कि सभी कॉर्नर जो अंदर की तरफ पुल्ड है और जो आपको जो इमेज दिखेगी वो ऐसे लगेगी कि जैसे बैरल की शेप की है, ठीक है, B A R E double R E L, barrel shape की आपको इमेज दिखेगी। If the magnification decreases with increase increasing axial distance, the image of the diagonal is shortened. The resulting image of the square will thus appear to be more pulled in the corners than the elsewhere. So image will be of the form resembling a barrel. और इस barrel distortion को हम और क्या कहते हैं, पॉजिटिव distortion भी कहते हैं। अब देखिए, जो आपको ये जो barrel distortion है और जो ये pincushion distortion है या फिर आपकी जो ये distortion ही है, ये distortion एक और कारण से होती है। वो कारण क्या है कि अगर आप बाकी एबिरेशंस जैसे कि कॉमा एबिरेशन होगी या फिर स्फेरिकल एबिरेशन होगी, उस केस में हम उस एबिरेशन को मतलब कि ख़त्म करने के लिए हम स्टॉप्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। अगर हम उन स्टॉप्स का यूज़ करते हैं, ठीक है, तब भी आपकी इमेज में distortion आ जाती है। स्टॉप्स का यूज़ करने पर भी जो आपकी इमेज में जो है वो distortion आ जाती है। पहले जब हमने स्टॉप्स का यूज़ नहीं किया तो पहले तो distortion फ्री है, ठीक है, इमेज आपकी distortion नहीं होगी उसमें, बट जब आप स्टॉप्स का यूज़ करते हो दूसरी Abberations को हटाने के लिए, तब क्या हो जाती है, distortion आ जाती है। देखिए जैसे कि ये आपका लेंस है, ठीक है, ये आपका लेंस है, ये आपका कोई ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट से आ, रेज आएंगी, मान लेते हैं ऐसे रेज आ रही हैं, रे आ रही है, ठीक है, एक रे मान लेते हैं ये आ रही है, ये रे इसके बाद मान लेते हैं दोनों जो रेज हैं यहाँ मीट कर रही हैं कहीं इस पॉइंट पे, ए डैश पॉइंट पे, ठीक है, और ये ए बी ऑब्जेक्ट है और ये ए डैश बी डैश है, ठीक है। अब हम मान लेते हैं हमने ना रिफ्रैक्शन से पहले स्टॉप का यूज़ किया, ठीक है, यहाँ हमने स्टॉप का यूज़ किया, यहाँ हमने क्या किया है, स्टॉप का यूज़ किया है, ये स्टॉप है। तो जब हम स्टॉप का यूज़ लेंस से पहले करते हैं तब जो आपके पास distortion आती है वो आपकी distortion barrel distortion होती है। कौन सी distortion होती है? barrel distortion, ये वाली distortion, ठीक है। आपका ऑब्जेक्ट कैसा है, है वो ऐसा स्क्वायर ऑब्जेक्ट है, बट स्टॉप लगाने के बाद लेंस से पहले आपका वो ऑब्जेक्ट कैसा बन जाता है, ऐसा बन जाता है। बट अगर आप स्टॉप्स लेंस के बाद लगाते हो, ठीक है, जैसे कि ये आपकी डायग्राम है, मान लेते हैं लेंस है, ठीक है, ऑब्जेक्ट आपका यहाँ पड़ा है, एक रे इसमें से यहाँ से जा रही है, ठीक है, यहाँ गई और यहाँ चली गई, एक रे आपकी यहाँ गई और यहाँ से ये रिफ्रैक्ट होकर मान लेते हैं कहीं इस पॉइंट पे मिल रही है, ठीक है। अब आपने जो स्टॉप्स लगाए हैं, अब कहाँ लगाए हैं, यहाँ लगाए हैं, यहाँ आपने स्टॉप्स लगा दिए, ठीक है, लेंस के बाद। तो जब आ-, तब आपको जो distortion देखने को मिलेगी वो distortion कौन सी होगी, पिन कुशन होगी। क्या होगी? pincushion distortion होगी। आपका ऑब्जेक्ट था कैसा, ऐसा था, स्क्वायर शेप्ड ऑब्जेक्ट था, बट आपने जब स्टॉप लगा दिया तब आपकी distortion आ गई आपके मतलब कि इमेज में, और उसकी शेप ऐसी होगी, ठीक है, पि-, पिन कुशन शेप की होगी। तो यही था आपका सारा distortion के बारे में, distortion क्या होती है, उसके टाइप्स भी पढ़े, ठीक है, और उसका रीज़न भी पढ़ा।